ये देखिए, अनुपम खेर ने ट्वीट किया है तेलंगाना पुलिस को यहां पर टारगेट करते हुए for shooting down the four rapist of Priyanka Reddy in an encounter. चलो अब जितने भी लोगों ने ऐसे घिनौना अपराध करने वालों के खिलाफ आवाज उठाई थी और उनके लिए खतरनाक से खतरनाक सजा चाहिए थी, उनके साथ मेरे साथ जोर से बोलो जय हो। उमा भारती ने भी ट्वीट किया, किंतु अभी सवेरे मैंने समाचार सुना कि सीन रिक्रिएट करने के दरमियान भागने की कोशिश में ये एंकाउटर हुआ। इस सदी के 19वें साल में महिलाओं को सुरक्षा की गारंटी देने वाली ये सबसे बड़ी घटना है। इस घटना को अंजाम देने वाले सभी पुलिस अधिकारी और पुलिसकर्मी अभिनंदन के पात्र हैं। ऋषि कपूर ने कहा है, ब्रेवो तेलंगाना पुलिस, my congratulation. देखिए, तमाम तरह के जो रिएक्शन आ रहे हैं, इसकी गहराई में झांकने की जरूरत है। साइना नेहवाल ने लिखा है, great work Hyderabad police, we salute you, we salute you. और वाकई में क्यों ना कहें, क्यों ना कहें, सभी तो इंसाफ चाह रहे थे, तो सल्यूट तो बनता है। जिगरा दिखाया यहां हैदराबाद की पुलिस ने, एंकाउटर किया है और जो प्रोसेस होता है हैदराबाद पुलिस को झेलना पड़ेगा कि आखिर एंकाउटर कैसा किया गया, वो सारे प्रोसेस को वो झेलेंगी। बबीता फोगाट ने लिखा है, सुबह उठते ही सबसे पहले आज जो खबर मिली उस खबर से दिल को बड़ा सुकून मिला। हैदराबाद पुलिस ने गैंगरेप के चारों आरोपियों को एंकाउटर में मार गिराया है। हैदराबाद पुलिस के इस निर्णय से आज पूरे देश में खुशी का माहौल है, खुशी मना रहा है देश की महिलाओं में। आज एक मतलब देखिए, हर, हर कोई यही लिख रहा है कि कहीं ना कहीं इंसाफ मिला है, सुकून है। तो ये सुकून चाहिए था सबको, सब चाह रहे थे कि यार बहुत हुआ, बहुत हुआ, अब कुछ तो होना चाहिए, तो लो यही होना चाहिए था। लेकिन क्या इंसाफ ऐसे होना चाहिए था, ये एक बड़ा सवाल।